आप अपना Instagram अकाउंट से पैसा कमा सकते हो या नहीं, आपका Instagram अकाउंट monetization के लिए एलिजिबल होगा या नहीं, आप सब कुछ पहले से ही जान सकते हो। जैसे आप फेसबुक पर, यूट्यूब पर कंटेंट बनाकर पैसा कमा सकते हो, उसी तरह आप Instagram पर भी reels और वीडियोस को अपलोड करके और फोटोज अपलोड करके भी आप पैसा कमा सकते हो। दोस्तों इस वीडियो का दो पार्ट होने वाला है। फर्स्ट पार्ट में मैं बताऊंगा आप अपना Instagram अकाउंट को कैसे चेक करोगे, आपका अकाउंट monetization के लिए एलिजिबल होगा या नहीं। और पार्ट टू वीडियो पर मैं बताने वाला हूँ आप अपना बिजनेस को Instagram पर चढ़ा के वहाँ से आप कैसे अच्छा खासा अर्निंग कर पाओगे। आप मिलियनेयर भी बन सकते हो अगर आप मेरे तरीका को फॉलो करोगे तो आगे बढ़ने में आपका रास्ता आसान हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो के मेन टॉपिक पर चलते हैं। दोस्तों आपके सामने एक अकाउंट शो हो रहा है, उसका नाम है निकलस पेड्डे। उसका फॉलोअर्स है फाइव थर्टी के और फॉलोइंग पोस्ट सब कुछ आप देख पा रहे हो और उसका डिटेल्स भी देखो नीचे लिखा हुआ है। और एक बात देखकर आप चौंक जाओगे, जनरेटेड एक crore dollar plus with Instagram. Instagram से ये एक करोड़ डॉलर से भी ज़्यादा अर्निंग कर चुका है, पैसा कमाई कर चुका है। तो एक Instagram अकाउंट से आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हो, प्रूफ आपके सामने है। अगर फिर भी आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो इसका खुद का प्रूफ भी आप देख सकते हो। यहाँ पर जाओ और यहाँ पर देखो इसका जो अर्निंग ब्रेकअप है उसको भी देख सकते हो, कब कैसे और कितना अर्निंग किया है, कितना कमाई किया। देखो फर्स्ट पोस्ट को देखो, एक लाख बत्तीस हजार चार सौ इक्यावन डॉलर इन थर्टी डेज, सिर्फ तीस दिन के अंदर इतना सारा पैसा कमाया। दूसरा देखो, तीसरा देखो, चौथा, और लगातार देखते जाओ ये कब कितना और कैसे कमाई किया है। तो ये गया एक अकाउंट, कुछ कुछ पॉइंट्स पर बताया है और किस तरह का कंटेंट है सब कुछ इनका जो निकलस पेड्डे अकाउंट पर जाकर आप देख सकते हो। इनका खुद का वेबसाइट भी है। दोस्तों अभी जो दूसरे अकाउंट के बारे में बात करने वाला हूँ उसका नाम है अलेक ऑक्टोपस। इसको भी आप Instagram पर सर्च करके देख सकते हो, अलेक ऑक्टोपस। दोस्तों इनके अकाउंट पर भी आप देख सकते हो इनका फॉलोअर्स और इनका अर्निंग के बारे में इन्होंने बताया, इनका पोस्ट कैसा है सब कुछ देख सकते हो। ये है multi billion dollar plus biz consultant. ये सिर्फ अपना कंटेंट बनाकर पैसा नहीं कमाते हैं, ये उनके साथ साथ ये जो बड़े बड़े इंडस्ट्रीज है, कंपनी है, सबको अपना सोल्यूशन देता है, अपना तरीका बताता है कैसे वो लोग आगे ग्रो करेंगे, तो वहाँ से भी इनको कमीशन मिलता रहता है। अब अपना Instagram से इनका प्रोफाइल को आप चेक कर सकते हो। दोस्तों ऐसा बहुत सारा Instagram अकाउंट है, Instagram इन्फ्लुएंसर्स है जो लोग बहुत सारा पैसा कमाते हैं विथ मोनिटाइजेशन और विदाउट मोनिटाइजेशन। तो आप बढ़े थे, आपको दिखाते अपना Instagram को आप कैसे चेक करोगे आपका अकाउंट मोनिटाइजेशन के लिए एलिजिबल है या नहीं। तो दोस्तों पहले आप अपना Instagram ऐप्स को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपका जो इंटरफेस होगा, अगर आपका ऐप्स अपडेटेड है तो नीचे कोने में आपको ऐसा एक इंटरफेस मिलेगा जहां पर आप अपना अकाउंट के बारे में जान सकते हो। तो पहले आप यहां पर टैप करो। यहाँ पर टैप करने के बाद आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस आएगा और यहाँ पर जो थ्री लाइन्स मिल रहा है यहाँ पर आप टैप करो। यहाँ पर टैप करने के बाद आपको बहुत सारा सेटिंग्स मिलेगा, देख सकते हो बहुत सारा सेटिंग्स है। तो यहाँ पर आपको जाना होगा, ये जो फर्स्ट सेटिंग है सेटिंग एंड प्राइवेसी, यहाँ पर आपको जाना होगा। यहाँ पर जाइए और यहाँ पर आने के बाद आपको बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको जाना होगा, ये जो सेटिंग है यहाँ पर आपको आना होगा, क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल्स, यहाँ पर आपको आना होगा। यहाँ पर जाइए और यहाँ पर जाने के बाद ऑप्शंस है जैसे ad payments, ad placements, branded content, partnership ad, link profile, अलग अलग बहुत सारा है। तो यहाँ पर ऐसा सेटिंग आपको ज़रूर मिलेगा। मोनेटाइजेशन स्टेटस, यहाँ पर आप जाइए और यहाँ पर जाने के बाद देखो ये जो इंटरफेस है, अगर आपके प्रोफाइल पर भी ऐसा इंटरफेस है तो आप मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो। तो यहाँ पर क्लियरली बता रहा है you are able to monetize, you are currently following all policies and guidelines related to your monetization tools और ब्रांडेड कंटेंट, ये राइट ग्रीन एरो है। तो ऐसा अगर आपके प्रोफाइल पर भी शो हो रहा है तो आप मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो। ये बहुत ही बड़ा एक अचीवमेंट है, हर एक प्रोफाइल पर ये शो नहीं होता है। और उसके बाद आपको ये सब भी चेक करना होगा, आपका partner monetization policies, content monetization policies और कम्युनिटी गाइडलाइंस। अगर सब कुछ जीरो जीरो शो हो रहा है तो आप सेफ हो, आपका अकाउंट मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल है। तो जैसे फेसबुक पर पॉलिसी है वैसे इंस्टाग्राम का पॉलिसी को भी आपको फॉलो करना होगा। यहाँ पर टैप करोगे तो आपको पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी के बारे में पता चलेगा। यहाँ पर टैप करोगे तो कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसीज और यहाँ पर कम्युनिटी गाइडलाइंस, ये दो पॉलिसीज और ये गाइडलाइंस तीनों का पॉइंट्स ये जीरो होना चाहिए। और यहाँ पर टैप करोगे पहले आपको ऐप्स पेज देगा, thank you for following our policies, you don't have any partner monetization policy violation at this time। और यहाँ पर टैप करोगे तो इसका डिटेल्स आपको मिल जाएगा। जैसे फेसबुक का कुछ पॉलिसीज है वैसे इंस्टाग्राम का भी पॉलिसी है। Eligibility standards for promotional tools are now called Instagram partner monetization policies, this is still best place. तो ये सब आपको जीरो रखना होगा, नहीं तो आप मोनेटाइज नहीं कर पाओगे। और मोनेटाइजेशन स्टेटस चेक करने के साथ साथ आपको मिनिमम एज भी चेक कर लेना होगा, क्योंकि आप सबके पास इंस्टाग्राम अकाउंट है लेकिन सब लोग मोनेटाइज नहीं कर पाएगा। क्योंकि यहाँ पर देखो by country set a different minimum age in specific countries, for example you could set the default to twenty-one but allow people in Canada to be eighteen. ये कनाडा का शो कर रहा है, ये मिनिमम एटीन मांग रहा है। इंडिया का भी एटीन है। एटीन प्लस से अगर आप नीचे हो तो आपका कंटेंट, आपका अकाउंट मोनेटाइज नहीं होगा। तो दोस्तों जितना जल्दी हो सके अपना इंस्टाग्राम अकाउंट को चेक कर लो। अगर वहाँ पर कुछ पॉलिसी इश्यू है तो जैसे आप फेसबुक पर काम करते हो, पुराना कंटेंट को डिलीट करते हो, उसके बाद नया कंटेंट, ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करके अपना फेसबुक अकाउंट को, पेज को, प्रोफाइल को मोनेटाइज करते हो, वैसे ही आप इंस्टाग्राम अकाउंट पर काम कीजिए और अपना अकाउंट को सेफ रखिए। वहाँ से आप मोनेटाइजेशन के साथ जैसे कमाई कर सकते हो, उसके साथ साथ आप ब्रांडेड कंटेंट या प्रमोशनल वीडियो से भी आप पैसा कमा सकते हो। ये फेसबुक, इंस्टाग्राम यानी कि मेटा का रूल्स के खिलाफ नहीं है, वो लोग ही बता रहे आपको कैसे ब्रांडेड कंटेंट बनाना है और कैसे उसको टैग करना है, कैसे आपको कमाई करना है। तो ये था आज का फर्स्ट वाला वीडियो। सेकंड वीडियो पर मैं बताने वाला हूँ कैसे आप Instagram पर बिजनेस कर पाओगे। अगर वीडियो का अच्छा लगा तो जरूर वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता है अगले वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक अपना ध्यान रखना। और हाँ, फेसबुक पर अगर आप काम कर रहे हो तो उसका कंटेंट monetization पॉलिसी और पार्टनर monetization पॉलिसी के बारे में जरूर जान लो। उसके लिए आपको ये प्लेलिस्ट को देखना होगा, यहाँ पर जाइए और ये दो वीडियो को देखिए, सब कुछ डिटेल्स में बताया गया है। Thank you so much.